This is Subhash. चलिए देखते हैं कल मार्केट कहाँ मोमेंटम कर सकता है। कल nifty का एक्सपायरी होने वाला है, इन डिटेल्स में हम लोग डिस्कशन करते हैं। आज एक बहुत अच्छा दिन था जितने लोग ट्रेंड फॉलो करते हैं, और मैं बार बार एक पॉइंट आपको बताते आ रहा था कि नहीं, मार्केट में एक ट्रेंडिंग मार्केट आ सकता है, क्योंकि मार्केट में अगर देखेंगे दो चार दिन से दोनों साइड मूव हो रहे हैं, तो कहीं ना कहीं एक्सपायरी में हम लोग प्लान कर रहे थे एक अच्छा खासा टारगेट हो सकता है, लेकिन इश्यू ये रहा कि नहीं गैप अप खुला। देखिए गैप अप खुलने के बाद जितने लोग फाइव पी एम ए के हिसाब से शॉर्ट किए होंगे उन लोग को तो बहुत बड़ा प्रॉफिट मिला होगा। इसलिए मैं बार बार बताता हूँ कि नहीं, कोई भी सेटअप को अगर आप लॉन्गर टर्म के लिए फॉलो करते हो तब जाके उसका रिजल्ट मिलता है। जब कंटिन्यूसली मार्केट ऊपर जा रहा था, नो डाउट एक या दो अगर एस एल हिट हो रहा होगा कंटिन्यूसली, हम लोग दो एस एल डे प्लान करते हैं, लेकिन उसके मामले में अगर आज का प्रॉफिट देखेंगे it's a very huge profit, very good profit. कल हम लोग अगर हम लोग इन डिटेल्स में क्या प्लान किए थे, फर्स्ट थिंग हम लोगों ने प्लान किया था 48,000 एंड 47,700, ये दोनों बहुत ज़्यादा क्रूशियल लेवल होने वाले हैं। हम लोगों ने डिस्कशन किया था। मार्केट अगर फ्लैट खुल के यहाँ से क्रॉस करता है हम लोग को 48,200 ये 200 पॉइंट का टारगेट मिल सकता है। अगर मार्केट ब्रेकडाउन करता है ये 700, मैंने आपको एक सिंपल लॉजिक बताया है, जब भी कोई सपोर्ट पे बार बार मार्केट प्राइस आता है वो वीक बन जाता है। आज अगर आप देखोगे आज बस 15 मिनट यहाँ पे वेट किया, जितने लोग एनालिसिस देखेंगे उनको समझ में आ गया होगा कि नहीं ये वीक बन चुका है। उसके बाद जब ये बड़ा कैंडल बना it's a selling scenario, और उसके बाद कंटिन्यूसली हम लोग का प्लान था 47,500 के आसपास जाने के लिए, और मार्केट हमारा क्लोजिंग 44,445 दिया है। लेकिन जितने लोग इंट्राडे में ट्रेड किए होंगे, हो सकता है अगर एंड में क्लोज किए होंगे थोड़ा सा नीचे भी मिले, लेकिन क्लोजिंग प्राइस 47,445 के आसपास मिला है। तो अगर देखेंगे नेट टू नेट के अंदर दोनों साइड का टारगेट अचीव हुआ है, लेकिन बार बार यही पॉइंट बताता हूँ, जब भी मार्केट में गैप अप गैप डाउन खुल जाता है you need to see the price action. आज क्या हुआ, हम लोगों ने प्लान किया था 48,000 के ऊपर 48,200 मिलेगा, लेकिन मार्केट ऑलमोस्ट 20-30 पॉइंट शॉर्ट रहा और गैप अप खुल गया। बार बार यही पॉइंट डिस्कशन हो रहा था, मार्केट ऑलमोस्ट हर एक दिन गैप अप खुलने के बाद सर्वाइव कर रहा था। मार्केट गैप अप खुला फिर सर्वाइव किया, गैप अप खुला तो थोड़ा सा कहीं ना सर्वाइव किया, कल भी गैप अप खुला क्लोजिंग ऊपर दे रहा था। और एक पॉइंट मैंने बताया था 15 मिनट चार्ट्स के अंदर अगर ये 5 EMA के साथ एम पैटर्न बन रहा है, it's a confirmation sign कि नहीं, हाँ थोड़ा सा हम लोग सेल कर सकते हैं। ट्रेंड इज योर फ्रेंड, जब तक ये फिर एंड में थोड़ा सा बेंड नहीं होता। इन दिस केस मार्केट ऊपर गया, यहाँ नीचे आया, क्लोजिंग प्राइस के आसपास सपोर्ट बनाया, फिर यहाँ पे ब्रेकडाउन हुआ। बाई सीइंग दो कैंडल ओनली कि नहीं हम लोग सोच सकते हैं कि हाँ 200-300 पॉइंट का और मूव मिल सकता है। और एक सिंपल रूल के हिसाब से भी इतने लोग फॉलो किए होंगे, 12 बजे के बाद मार्केट जो भी साइड में ब्रेकआउट ब्रेकडाउन दे रहा है उसी डायरेक्शन में अगर ट्रेड लेंगे, छोटा सा स्टॉप लॉस देके, तो भी प्रॉफिटेबल हो सकते थे। अभी देखेंगे ये गैप के आसपास आ चुका है, नो डाउट मार्केट थोड़ा सा नेगेटिव हो चुका है टॉप से अगर हम लोग देखेंगे। व्हाट इफ अगर ये फिर से कल 47,600 700 इस तरीके का गैप अप खुला, अगर यहाँ पे गैप अप खुलता है तो it will become a inside candle, तो हम लोग ज़्यादा ट्रेड नहीं प्लान करेंगे, it will become a option seller day, क्योंकि एक इनसाइड कैंडल बन गया। व्हाट इफ अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है, अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है देयर इज ए स्पेस की नहीं, और एक दिन ऑलमोस्ट हम लोग को 47,000 के आसपास कहीं पे फॉल होने के बाद ये पॉज ले, तो 47,000 तक का एक टारगेट यहाँ पे हो सकता है अगर मार्केट थोड़ा सा लेट से गैप डाउन खुलता है, वेट करता है, तो एक फॉल फिर से 47,000 के आसपास आने के बाद ये फिर रिवर्सल का प्लान करेगा या फिर हॉल्ट का। तो अभी भी थोड़ा सा सेलिंग का सिनेरियो बाकी है। इंट्राडे के अंदर बहुत अच्छा प्रॉफिट मिला। अगर फ्लैट खुलता है तो वेट फॉर 47,400, अगर 400 या फिर 380 ये ब्रेक करता है प्लान कर सकते हैं और हम लोग का टारगेट 47,050 के आसपास होना चाहिए। स्टॉप लॉस सत्तर अस्सी रुपये, उससे ज़्यादा का ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर 600, 650 इस तरह का गैप अप खुलता है, इग्नोर द डे, क्योंकि यहाँ पे हम लोग को इनसाइड कैंडल मिलेगा, ट्रेड नहीं मिलेगा। व्हाट इफ अगर गैप डाउन खुलता है, गैप डाउन खुलता है, जस्ट आप टू वेट कि नहीं 47,000 कैसे रिएक्ट कर रहा है। 5 मिनट चार्ट में अगर डब्लू पैटर्न बनाता है तब थोड़ा सा बाइंग का देख सकते हैं, क्योंकि टॉप से 48,200 से आज अगर देखेंगे 47,000 ऑलमोस्ट 1200 पॉइंट का फॉल हो चुका है, तो थोड़ा सा मार्केट हो सकता है पॉज ले। nifty वेरेज अगर nifty देखेंगे, nifty पिक्चर परफेक्ट सिनेरियो था, गैप अप भी खुला, पॉजिटिव सेंटीमेंट में क्लोज हुआ था, गैप अप भी खुला, पहला एक हाई लगाया, क्रॉस नहीं कर पाया, फिर उसके बाद नीचे आया, यहाँ से फिर एक एम पैटर्न बनाया। इसलिए मैं बोल रहा हूँ जब तक ये एम पैटर्न नहीं दिखता है एग्रेसिव हम लोग प्लान नहीं कर सकते। प्रीवियस टाइम क्या हो रहा था, मार्केट कंटिन्यूसली अपने स्विंग्स को रेस्पेक्ट कर रहा था, यहाँ पर रेस्पेक्ट किया, मार्केट ऊपर गया, रेस्पेक्ट किया। ये छोटे छोटे प्राइस पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और एक करेक्शन बाकी था। बार बार मैं बता रहा था कि नहीं एक सेलिंग आ सकता है, इसके लिए हम लोग रिवर्सल ढूंढ रहे हैं, एक सही ट्रेड मिल जाएगा तो बड़ा प्रॉफिट मिल सकता है। जैसे आज यहाँ पे एक अच्छा स्विंग था और एक बड़ा मोमेंटम आ चुका है इसके अंदर। एक गैप समय अराउंड 20,900, 21,000, अ, मतलब राउंड लेवल है। ये जोन पे कहीं ना कहीं थोड़ा सा बाइंग आएगा क्योंकि ये लेवल सारे पॉजिटिव है। अगर कल गैप डाउन खुलता है इस जोन पे तो हो सकता है 5-10 मिनट वेट करने के बाद या 15 EMA में हम लोग को कुछ बाइंग दिखे, क्योंकि डेफिनेटली ये एक सपोर्ट एरिया है तो थोड़ा सा पॉज लेगा। अगर गैप अप खुलता है लेट से 250 300 तो एक इनसाइड कैंडल बन सकता है, हो सकता है रिटेस्ट करने के लिए आए फिर ऊपर जाए, इस तरीके का एक रेंज बनाएगा। लेकिन थोड़ा सा मार्केट अभी पॉज करने वाला है जिस तरीके से दिख रहा है, एक या दो वीक हम लोग को हॉल्ट देखने मिल सकता है या थोड़ा सा ज़्यादा करेक्शन देखने के लिए मिल सकता है। बहुत ही अच्छा मार्केट था, नो डाउट। मॉर्निंग आवर में थोड़ा सा कन्फ्यूजन हुआ होगा जब मार्केट गैप अप खुला, हम लोग प्लान किए थे बाइंग के साइड प्लान करेंगे, लेकिन यहाँ पे जब ये प्राइस एक्शन बनना स्टार्ट हुआ एंड सेम टाइम पे nifty भी क्रैक होना स्टार्ट हुआ एंड सेकंड हाफ के अंदर इंपॉर्टेंट लेवल, ये लेवल हम लोग कल भी प्लान किए थे 47,700 bank nifty के अंदर। अगर ये सारे लेवल ब्रेक करते हैं तो एक सेलिंग का सिनेरियो आ सकता है और उसके बाद एक अच्छा खासा डाउनफॉल देखने मिला। क्लोजिंग थोड़ा सा ऊपर दिया है, नो इशू, लेकिन थोड़ा सा नेगेटिव था। तो कल एक्सपायरी के लिए हम लोग सिंपल रखेंगे। देखिए एक प्रॉफिट मिल चुका है, करेक्ट। बहुत सारे लोग अपना पोजीशन पुट हो गया या फिर सेलिंग का पोजीशन होल्ड करके रखे होंगे। कल अगर मार्केट में फिर से गैप डाउन खुल जाता है, इमेजिन करो जैसे आज हुआ, बहुत सारे लोग पोजीशन अगर होल्ड करके रखे होंगे, गैप अप खुला उनके फेवर में, थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आया, फिर nifty bank nifty सारे एक बड़ा करेक्शन के लिए आ गए। ऑलमोस्ट nifty 1% से ज़्यादा करेक्शन किया और फिर bank nifty ऑलमोस्ट एक परसेंट के आसपास एंड फिर nifty भी सेम, तो एक करेक्शन मोड में आ चुके हैं। तो जब भी आप लोग को एक शार्प सेलिंग दिखे, राइट, उसके बाद पहले एक सेलिंग आएगा। दैट मीन्स कल अगर गैप डाउन यहाँ पे खुलता है तो बहुत सारे लोगों को प्रॉफिट मिल चुका होगा, सपोर्ट हिट करेगा, हो सकता है उन लोग अपना प्रॉफिट बुक करने जाए और एक रिवर्सल आ जाए ट्वेंटी वन थाउजेंड या फिर उसके ऊपर का कहीं पे। तो अगर कल बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है नियर अबाउट लेट्स से तीन सौ चार सौ point bank nifty and nifty अगर डेढ़ सौ सौ इस तरीके का कुछ अगर गैप डाउन खुलता है तो ये जोन पे हो सकता है सपोर्ट ले ले और फिर से ये यहाँ तक फिर मूव करे ट्वेंटी वन थाउजेंड वन हंड्रेड। तो फ्लैट खुला तो एक सिनेरियो मिलेगा कि ब्रेक करता है, हम लोग ट्रेड करेंगे एंड पच्चीस तीस रुपये चालीस रुपये अगर गैप डाउन खुलता है इस जोन के आसपास वन हंड्रेड के आसपास अगर गैप डाउन खुलता है तो हम लोग को और एक फॉल देखने मिल सकता है ट्वेंटी थाउजेंड नाइन हंड्रेड फिफ्टी तक। सिक्सटी सेवेंटी पॉइंट का मूव दिख रहा है, पॉसिबल है। कब? जब चालीस पचास रुपये ऊपर नीचे खुला, उससे ज़्यादा अगर बहुत बड़ा ऊपर नीचे खुला तो फिर इक्वेशन चेंज हो जाएगा। बहुत बड़ा गैप अप खुला तो ये इनसाइड कैंडल बन जाएगा, बहुत बड़ा गैप डाउन खुला तो हो सकता है फिर रिवर्सल आ जाए। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। गैप अप पॉजिटिव मार्केट में खुलता है नो डाउट, लेकिन अगर कंटिन्यूसली गैप अप खुला है, गैप अप खुला सर्वाइव किया, गैप अप खुला सर्वाइव किया, गैप अप खुला फिर सर्वाइव किया, तो ये बार बार रिपीटेटिव नहीं होता है। क्योंकि अगर ये बार बार प्रिडिक्टेड हो गया तो सब लोग ये करेंगे गैप अप खुल रहा है बाइंग कर लेते हैं। इसके लिए मैंने बोला था कि नहीं अगेंस्ट द ट्रेंड जब भी ट्रेड कर रहे हो फाइव एम ए के साथ, एक आप लोग एम पैटर्न देख सकते हो और आप लोगों को दिख रहा होगा कि नहीं फाइव मिनट फिफ्टीन मिनट में ये कंटिन्यूसली स्विंग ब्रेक करते जा रहा था। Is the first sign. और जितने लोग forty seven thousand seven hundred and all उसके नीचे शॉर्ट करके रखे होंगे, हेज करके रखे होंगे, जब ये सारे ब्रेक करेंगे और ये लेवल वीक भी हो चुका था, हम लोग डिस्कस किए थे और कल ये पॉइंट भी डिस्कस किए थे, मार्केट ट्रेंडिंग हो सकता है, एटलीस्ट हमको दो सौ पॉइंट मिलेगा, इधर फोर्टी एट थाउजेंड से टू हंड्रेड या फिर यहाँ से ब्रेक करेगा तो forty seven thousand five hundred. Gap up खुलने के कारण इसका टारगेट थोड़ा सा मिला नहीं, लेकिन नीचे की साइड में एक अच्छा प्रॉफिट हम लोग को मिला। आई होप ये सारे पॉइंट आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे। वीडियो चला लाइक एफर्ट्स। अगले इतना ही, थैंक यू.